हाय फ्रेंड्स, हमारे अनुज कुमार चैनल में आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है। तो कल की वीडियो में हमने आपको इस कुर्ती की कटिंग करना बताया था, जो कि आप लोगों ने बहुत पसंद किया, उसके लिए बहुत बहुत धन्यवाद। तो आज की वीडियो में हम आपको इसकी सिलाई बताएंगे। आप इसका फाइनल लुक देख सकती हैं। जब हमने कटिंग करके दिखाया था तो यही लुक था और देखिए बनाने के बाद में भी सेम वही लुक है। हमने इस पर ब्लैक कलर के बटन लगा लिए हैं। तो चलिए इसकी सिलाई शुरू कर लेते हैं और लाइक ज़रूर कर देना अगर आपको हमारी वीडियो पसंद आती है तो। तो देखिए सबसे पहले अगर आपको कटिंग का वीडियो देखना है तो लिंक डिस्क्रिप्शन में है, वरना जब इस वीडियो का एंड होगा तो लेफ्ट हैंड साइड कॉर्नर पे आपको दिख जाएगा, वहाँ क्लिक करके डायरेक्ट चैनल पे जाके देख सकती हैं। वरना हमें कमेंट करके बताइए, हम आपको लिंक डिस्क्रिप्शन में उसमें कमेंट द्वारा ही दे देंगे। तो देखिए सबसे पहले हम अपना ये वाला पार्ट उठाएंगे जो हमने कल कटिंग किया था। तो ये हमारा फ्रंट पार्ट है। अब जो हमने अस्तर की दो लेयर कट की थी उनको हम ऐसे रखेंगे। अभी हम आपको थोड़ा सेट करके दिखा रहे हैं, बाकी कुर्ती को उल्टा करना पड़ेगा हमें। ये देखिए ये कुर्ती को हमने उल्टा किया। अब जो हमारा नेट वाला पार्ट है उसको भी हम उल्टा करके इसके ऊपर ऐसे सेट कर लेंगे पूरा, मतलब कहीं से भी और कम ज़्यादा नहीं होना चाहिए। और देखिए हम नीचे कोई पट्टी नहीं लगाएंगे, सिर्फ गले को ही इसे फिनिशिंग देंगे, क्योंकि ये नेट है तो इसमें बहुत ही मतलब पहले से ही इतनी फिनिशिंग है तो इसमें कोई धागे वगैरह नहीं है, तो इसीलिए हम डायरेक्ट इस पर बटन लगाएंगे। अब पहले हम गले पे करीबन आधे आधे इंच से थोड़ा सा कम मार्जिन लेके सिलाई लगा लेंगे, बिल्कुल गोल सिलाई, और छोटे छोटे कट्स लगा के इसको अब हम सीधी साइड को पलट देंगे। अब देखिए ये हमारी कुर्ती की सीधी साइड आ चुकी है। अब हम गले को सेट करके और एक सिलाई गले के ऊपर लगाएंगे इस तरीके से। और प्लीज़ साथ के साथ लाइक भी करते जाइएगा अगर आपको हमारी ये वीडियो अच्छी लगे। अगर आप इस कुर्ती को ख़रीदना चाहती हैं तो हमें कमेंट करके बताइएगा, आप बहुत कम रेट में इसे ख़रीद सकती हैं। वरना हमारी stitching डॉट कॉम के नाम से वेबसाइट भी है जिसका लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन में है, वेबसाइट द्वारा भी ख़रीद सकती हैं आप इसे। तो अब क्या करेंगे, इसके चारों तरफ हम सिलाइयाँ लगाएंगे जैसे हम अपने अस्तर के ब्लाउज में लगाते हैं। और देखिए मैं आपको एक चीज़ बता दूं, मैं डायरेक्ट लगा रही हूँ सिलाई को। अगर आपको डायरेक्ट ना लगे सिलाई तो पहले कच्चा कर लीजिए या फिर सुई से या फिर पिनअप कर लीजिए, मतलब ऐसा कीजिए जो झोल ना आए बस कुर्ती में, बहुत फिनिशिंग आनी चाहिए जैसे कि इस कुर्ती में आपको दिख रही है। अब देखिए अब इसको हम ऐसे लेके आएंगे और यहाँ से इसके चारों तरफ हम इस तरीके से सिलाइयाँ लगाएंगे। ये देखिए यहाँ से हम बहुत ही आराम से सिलाई लगा रहे हैं। अब पूरे में सिलाई हमने लगा दी है। अब चाहें तो आप लेस लगा लीजिए या फिर कोई बटन लगा लीजिए, तो हम इसमें लेस का यूज़ करेंगे। तो हमारा फ्रंट पार्ट हो गया तैयार। अब बाजू को तैयार कर लेते हैं। सबसे पहले हम बाजू का ये पार्ट रखेंगे और इसको पहले नीचे से बॉर्डर को मोड़ देंगे, आधा आधा इंच हमने मोड़ दिया है। अब हम करीबन दो इंच तक खाली सिलाई लगाएंगे, मतलब क्योंकि इतना हमारा फिटिंग में जाता है।
यहाँ से लगाई। अब हम क्या करेंगे, इसमें उल्टी साइड को रखा है हमने नेट को, ध्यान रखें आप, सीधी साइड से नेट को उल्टा करके रखा है सीधी साइड को। अब हम इसमें करीबन एक एक इंच की प्लेट डाल रहे हैं छोटी छोटी, इस तरीके से मोड़ के। और ये हमें दो इंच उधर से भी छोड़ना है, जैसे हमने इस साइड से छोड़ा है सेम दूसरी साइड से भी छोड़ना है। और ये प्लेट हमारे पूरे ही कपड़े में आनी चाहिए, ऐसा ना हो कि कहीं पे प्लेट आ गई कहीं से सीधा सिलना पड़ा। तो आप अच्छे से कपड़े का मेजर कर लीजिए कि हमारे में पूरे में प्लेट आएंगी कि नहीं, तभी प्लेट डालें। तो आप देख सकती हैं हमारी बहुत ही मतलब पूरे में प्लेट आ रही हैं एकदम बराबर, और फिर भी हमारा ये कपड़ा इतना होने के बाद दो इंच जितना हमें उधर चाहिए था उतना हमारा यहाँ रह जाएगा। तो आप इस चीज़ का थोड़ा सा अंदाज़ा बना लीजिए। तो ये देखिए ये हमने सिलाई लगा दी है, सिलाई कंप्लीट हो चुकी है। अब इसको सीधा करके देख लेते हैं। तो आप देख सकते हैं कितना प्यारा इसका लुक आ रहा है। ये हमारी हो जाएंगी प्लेटेड बाजू। अब हम यहाँ से ये फिटिंग लग जाएगी जहाँ से छोड़ा था। अब हम क्या करेंगे, दूसरी बाजू को भी हम सेम तैयार कर लेते हैं। उसका भी नीचे से बॉटम फोल्ड कर लिया है और इस पे भी हम ऐसे छोटी छोटी प्लेट डालेंगे। तो देखिए दूसरी बाजू को भी हमने सेम तैयार कर लिया है। अब हम क्या करेंगे कि अब इसका पहले कुर्ती का हम सेंटर कर लेते हैं, क्योंकि यहाँ पे हम बटन लगाएंगे, बाद में सिलने के बाद सेंटर करना बहुत मुश्किल हो जाएगा। तो इसीलिए पहले ही सेंटर कर लें। अब इनका तीनों का तीरा ज्वाइंट कर देंगे। तो तीरा ज्वाइंट हो चुका है। अब इसमें हम बाजू लगाएंगे। तो देखिए जैसे नॉर्मल बाजू को लगाते हैं उसी तरीके से हम पूरे में बाजू को लगाएंगे बिल्कुल। और बाजू को हम करीबन आधा आधा इंच कपड़ा दबाते हुए लगा लेंगे और दूसरी बाजू को भी हम सेम लगाएंगे। एक बाजू को हमने लगा लिया है और देखिए अब दूसरी बाजू लगा ली। अब इसमें हम फिटिंग के लिए निशान लगा लेंगे। आपकी अगर देखिए कोई पुरानी कुर्ती है तो आप उस कुर्ती से फिटिंग का निशान लगा लीजिए, लेकिन हमें एग्जैक्ट पता है कि हमारा जो फिटिंग है वो करीबन बाईस इंच पे होगी, तो हम उसी मेजर के हिसाब से ये फिटिंग का निशान लगा रहे हैं। और तेरह इंच तक हमारी स्लिट नीचे से ओपन रहेंगी, तेरह इंच तक हमें सिलाई लगानी है, तो इसलिए हमने दो निशान और लगा दिए हैं। अब हम इसकी फिटिंग कर लेते हैं। तो नीचे से देखिए जो बॉटम से शुरुआत होगी, बाजू के बॉटम से, वहाँ से सिर्फ आपको एक इंच कपड़ा दबाना है, ज़्यादा नहीं दबाना है, क्योंकि वो जितना खुला रहेगा उतना ही वो अच्छा लगेगा। और यहाँ से हमें करीबन दो दो इंच जो हमारा मार्जिन है वो हम दबाते हुए और नीचे तक जो तेरह इंच पे हमने निशान लगाया है तिरछा, वहाँ तक लेके आएंगे और फिर सिलाई को ऊपर की साइड घुमा देंगे, क्योंकि उससे नीचे हमारी स्लिट ओपन रहेंगी। और उस सिलाई को घुमाना बहुत ज़रूरी होता है, वरना जो हमारी स्लिट वाली साइड होती है उसका मुंह खुल जाता है और उसमें से धागे निकलते हैं। तो इन छोटी छोटी चीज़ों का ध्यान रखिए। तो यहाँ से देखिए हमने पूरा तेरह इंच तक लेके आ गए सिलाई को। अब हम क्या करेंगे, अब अपने फुट को उठाएंगे और ऊपर की साइड घुमा देंगे। तो हमने घुमा दिया है। अब दूसरी साइड को भी हम सेम फिटिंग कर लेंगे, फिर इसकी स्लिट मोड़ेंगे। तो देखिए दोनों साइड को फिटिंग हो चुकी है बहुत अच्छे से हमारी। अब हम क्या करेंगे, इसकी स्लिट मोड़ लेते हैं। तो स्लिट मोड़ने के लिए, और देखिए जो नीचे हम बॉर्डर लगाएंगे वाइट कलर के नेट का, पहले स्लिट मोड़ने के बाद लगाना है, अभी नहीं लगाना है उसको, पहले कुर्ती को पूरा तैयार कर लीजिए। तो हम करीबन डेढ़ डेढ़ इंच की अपना, इसको हम स्लिट भी बोलते हैं और इसको हम और क्या बोलते हैं मुझे याद नहीं आ रहा, तो इसको हम पूरा मोड़ लेंगे।
हाँ सॉरी, चाक बोलते हैं इसको, चाक भी बोलते हैं इसको और स्लिट भी बोलते हैं। तो हम पूरा इसको मोड़ लेंगे। तो देखिए यहाँ तक हम मोड़ के इसको ऊपर की साइड ला के और धागे को छोड़ देंगे। फिर उसके बाद हम साइड से, अब देखिए आप चारों स्लिट को अच्छे से नाप लीजिए। अब जितना आपका कपड़ा एक्स्ट्रा है उसको आप मोड़ दीजिए। तो फिर से हमने डेढ़ इंच कपड़ा मोड़ा, लेकिन स्लिट को चारों को नाप नाप के ही करें ताकि कोई भी चाक आपका छोटा या बड़ा ना बैठे। और हम जो नीचे का बॉटम है उसको नहीं मोड़ेंगे, उस पर किनारी आई हुई है, हम डायरेक्ट लेस को लगा देंगे। और इस कुर्ती की हाइट भी काफ़ी बढ़ जाएगी। हमने आपको इसे जो स्किन कलर की लेगिंग्स होती है उस पर पहन के दिखाया, क्योंकि हम वाइट पे पहन, वैसे इसके साथ वाइट लेगिंग्स चलेगी क्योंकि फिर आपको इसका लुक दिखाई नहीं देता क्योंकि वाइट बॉर्डर है, तो इसीलिए हमने अब देखिए यहाँ से इसको ऐसे फिनिशिंग दे देंगे, इस तरीके से पक्का कर देंगे। अब देखिए दोनों साइड से हमने स्लिट को अच्छे से मोड़ लिया है, आप देख सकती हैं। ये देखिए चारों स्लिट हमारी एकदम बराबर आई हैं, कोई भी छोटी बड़ी नहीं है, मशीन पे दिखा रहे हैं आपको। अब जो नीचे का बॉर्डर है उसको लगाएंगे, तो पहले इसको हम करीबन आधा इंच के बराबर पूरा फोल्ड कर लेंगे। पूरा फोल्ड कर लिया है हमने बॉर्डर को। अब हम अपनी कुर्ती के बॉटम पे लगाएंगे इसको। तो हम इसे शुरुआत से ही प्लेट डालना शुरू करेंगे क्योंकि इसमें थोड़ी ना हमारी फिटिंग होगी। तो बिल्कुल बराबर रख लीजिए अपने चाक से इसको, और साइड से मोड़ने की ज़रूरत नहीं है नेट को, क्योंकि ये नेट है, इसमें कोई धागे वगैरह नहीं निकलते हैं। और देखिए अगर आपके पास ऐसा बॉर्डर नहीं है तो आप किसी भी अच्छे नेट का यूज़ कर सकते हैं, प्लेन कपड़े का यूज़ करके अपने लिए बहुत ही प्यारी पार्टी वेयर कुर्ती बना सकती हैं। और जो ये कुर्ती है इसके साथ वाइट दुपट्टा, वाइट लेगिंग, बहुत अच्छा मतलब एक प्यारा सा इसका लुक आ जाएगा। तो यहाँ से देखिए हम करीबन एक एक इंच की ही प्लेट डाल रहे हैं और जो हम इसमें डिस्टेंस दे रहे हैं वो हम दो दो इंच का दे रहे हैं। और सेम आपको अपने बैक पार्ट में लगानी है क्योंकि हाइट दोनों की हमको सेम चाहिए। तो हमें उम्मीद है कि आपको हमारी सिलाई की वीडियो भी ज़रूर पसंद आएगी। अब एक सिलाई इसके ऊपर से लगा लेते हैं ताकि जो हमारा कपड़ा है वो अच्छे से फिक्स हो जाए। तो जो कपड़ा है एक्स्ट्रा उसको अंदर की साइड मोड़ के ही करना है। अब बैक पार्ट को कर लेते हैं। बैक पार्ट का बॉटम फोल्ड कर लिया है और इसको भी ऐसे रख के और इस तरीके से करीबन एक एक इंच की हम प्लेट डाल देंगे। देखिए यहाँ से सेम आपको जैसे हमने बैक में किया था उसी तरीके से आपको करना है। तो बनने के बाद में कुछ इस तरीके से इसका लुक आ रहा है, देख सकती हैं। तो हमें उम्मीद है कि वीडियो पसंद आएगी। अगर पसंद आती है तो प्लीज़ वीडियो को लाइक करके जाइएगा और हमें कमेंट करके बताइएगा जो भी आप हमसे डिज़ाइन बनवाना चाहते हैं, मतलब आपको और कुर्ती चाहिए, गाउन चाहिए, जो भी आपको चाहिए आप हमें कमेंट करके ज़रूर बताएं ताकि हम आप लोगों के लिए और भी बना सकें।